हेलो my YouTube family, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अच्छी हूँ। तो अभी बच्चे सो रहे हैं और हम सब उठ चुके थे, तो मैंने सोचा इनकी छोटी सी ये वाली क्लिप लेती हूँ। और यहाँ पे नाश्ता बनने की तैयारी हो चुकी है। तो आज नाश्ते में बन रहा है आलू पराठा और यहाँ पे मेरी बहन बना रही है। तो बच्चे जब उठेंगे तो खा लेंगे, क्योंकि शम्स का स्कूल का टाइम जितने टाइम करीब होता है ना उसी हिसाब से उसको उठाते हैं, क्योंकि वो दोपहर में कभी भी नहीं सोता है। अगर वो दोपहर में सो गया तो समझिए फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। तो उसकी माँ उसे कभी नहीं सुलाती है दोपहर में और ना ही वो सोना पसंद करता है। तो पराठे भी बन रहे हैं और इसके लिए चटनी बनी हुई है, तो सब लोग नाश्ता कर लेंगे। और यहाँ पे फिर मोइन बाबू बैठ के नाश्ता कर रहे हैं अपनी माँ के साथ। तो मोइन को देख के ऐसे माशाल्लाह से बहुत अच्छा लग रहा था। और इस टाइम शम्स स्कूल जा चुका था, तो सब फ्री थे, बस क्लीनिंग का काम बाकी था घर में। और यहाँ पे आंटी जा रही थी अंकल को ऑफिस के लिए बाहर तक छोड़ने के लिए। तो यहीं पे मैं बालकनी में खड़ी थी, तो आंटी को देख रही थी कि आंटी गेट खोलेंगी तब भी अंकल बाहर जाते हैं, फिर आंटी गेट को लॉक करके अंदर आ जाती हैं। तो ये अंकल भी निकल चुके हैं। और मुझसे जाशिम ने बोला था कि आप ही मेरा नाम आप ब्लॉग में कभी नहीं लेती हैं। तो मोहम्मद जाशिम है एक, और ये यूपी से हैं, मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं ये भाई, और अल्लाह पाक इन्हें बहुत कामयाब करे, बहुत खुशियाँ दे, आमीन।
और मैं लेके जा रही थी, वो अपना उलट के पलट गया, मैं को बाहर में जा, वो ठीक है बल्कि ढककर। हाँ वो ढाका है, बेहतर है ना, चप्पल जूता सेफ है।
देख
अच्छा हो गया
देख रही हूँ आंटी।
वो खुल गया, क्योंकि कहीं पे इसलिए कहीं पे कोई चीज चिपका नहीं सकते ना वो लोग, नहीं फट जाएगा।
ये पन्नी है ना, आ, आ, फट जाएगा। आ ये वाला चीज उखड़ गया।
ये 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 सब सेफ था, इसको खोल के निकाल दी।
यहाँ हम लोग सब लोग खड़े थे और बातें कर रहे थे, बहुत हंसी आ रही थी वो अम्ब्रेला देख के। तो यहाँ पे मिल्क मैन आ चुके हैं, उनसे हम लोगों ने दूध लिया और फिर वो जा चुके और फिर हम लोग सब अंदर आ गए अपने अपने काम में। तो ये सारी प्रिपरेशन आप देख रहे हैं, तैयारियाँ जो भी हैं। तो ये आज बनाने थे बड़े, तो दोनों टाइप के बड़े बनेंगे, सिंपल वाले भी और दही बड़े भी। तो आप देखिएगा कि किस तरीके से बनाते हैं। तो दाल भी पहले ही भीग चुकी है और उसमें सारे मसाले डाल दिए हैं, जो बेसिक मसाले होते हैं आप देख सकते हैं, मैं दिखा रही हूँ। अदरक लहसुन का पेस्ट है, जो पेस्ट था वो इसमें डाल चुके हैं और ऊपर से प्याज डाल दिए हैं, कटी हरी धनिया, थोड़ा सा गरम मसाला का भी यूज़ किए हैं, क्योंकि गरम मसाला के बिना तो किसी चीज़ में फ्लेवर नहीं आता। और इसमें बहुत सॉफ्ट इसका पेस्ट बना लिए हैं दही बड़ा के लिए। और इसमें डाला है सिर्फ नमक और काली मिर्च का पाउडर। तो ये दोनों बैटर अलग-अलग रख देंगे।
और यहाँ पे सम्स आ चुका है स्कूल से, तो मैं बहुत ज़िद कर रहा था मस्ती करने के लिए, तो किसी तरीके से मैं इसकी ड्रेस वगैरह निकाल रही थी जिससे ये नहा ले जल्दी से, क्योंकि लेट आता है, इसकी स्कूल का टाइम भी देर से होता है। और ये बहुत मतलब सोच रहा था कैसे मुझे मस्ती करने को मिल जाए, खेलने को मिल जाए। और मोइन आके इसको बोल रहा है कि भाई नहा लो, तो वो इशारे इशारे में उसको बात बोल रहा था। और ये दोनों यहाँ पे खेल रहे थे और सम्स का मन था कि मैं नहाऊँ नहीं, पहले मैं खेल लूँ। तो बच्चों का इसी तरीके से कुछ ना कुछ मस्ती करने का मूड बना रहता है। और फिर यहाँ पे दही बड़े बनना शाम को शुरू हो चुके हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मसाले वाले बड़े बन गए हैं, सिंपल जो इंसान खा लेगा। और यहाँ पे इसमें दही को अच्छी तरीके से फेंट लिए हैं और ये नॉर्मल दही है, ना खट्टी है ज़्यादा ना मीठी है। तो इसमें ऊपर से लाल मिर्च का पाउडर और भुने जीरे का पाउडर डाल दिए हैं। तो दही से ही दही बड़े का कमाल होता है, अगर दही बहुत खट्टी है तो उसमें कोई टेस्ट ही नहीं आएगा। तो यहाँ पे बड़े बनना शुरू हो चुके हैं जैसे आप देख रहे हैं, और जैसे जैसे बनते जाएंगे गरम गरम वैसे सब खाते जाएंगे। और यहाँ पे फिर ना ये वाले बड़े भी निकल गए हैं और इसमें सिर्फ और सिर्फ थोड़ा सा आ, पानी है, गरम गुनगुना पानी और नमक है इसमें और हींग डली हुई है। तो जब तक वो पानी में शोक होंगे तब तक यहाँ पे सारे ये वाले बड़े भी बनकर रेडी हो जाएंगे। तो बीच बीच में हम लोग इसको निकाल ले रहे थे निचोड़ के, क्योंकि ऐसा होता है ना कि रखे रह जाएंगे इसी में तो फिर दूसरे वाले मतलब बैच का उसमें जाने के लिए जगह होना चाहिए। तो फ्रेंड्स दही में सारे बड़े डिप कर दिए हैं, ऊपर से फिर से इसमें भुना जीरा पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डाल के इसको इस तरीके से रख दिए। अब जिसको मन करे दिल करे जिस टाइम पे निकाल के खा लो। और जिसको जिसको दही बड़े पसंद है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो बहुत टेस्टी बहुत यमी बने थे, सबको बहुत घर में पसंद आए थे। उसके बाद मैं थोड़ा सा आंटी के पास जाके बैठ गई थी, आंटी के घर का है ये। तो यहाँ पे हम लोग बैठे थे और मोइन और अना यहाँ पे मस्ती कर रहे थे, खा पी रहे थे। तो इसी तरीके से जहाँ जाओ ना बच्चे पीछे पीछे आते हैं तो वो चीज़ ना बहुत अच्छी लगती है। और फिर आ गए तो यहाँ पे चाय बन रही है, शाम की चाय की तैयारी हो रही थी। तो इसी तरीके से चाय भी बन जाएगी और फिर हम लोग चाय इंजॉय करेंगे। तो चाय अगर शाम को नहीं मिलती है ना तो ऐसे लगता है कि सब कुछ अधूरा है। सुबह की चाय तो मैं यहाँ पे डेली ले रही हूँ, लेकिन ऐसे होता है कि मुझे शाम की चाय बहुत ज़रूरी होती है। और कुछ इसी तरीके से मेरी बहन के यहाँ, बहन के बच्चों के साथ, बहन के साथ मेरा बिजी रूटीन रहता है। यहाँ पे मैं इसी तरीके से मेरा दिन जाता है। तो मुझे यहाँ पे बहुत अच्छा लगता है और बच्चे मुझे अभी जाने नहीं दे रहे हैं, लेकिन बस मुझे अब जाना है अपने घर, बहुत दिन हो गए मुझे आए। तो बच्चों की वजह से सिर्फ मैं रुक जाती हूँ, क्योंकि बच्चे ना मुझे ऐसे पकड़ लेते हैं कि नहीं जाना है। और भाई साहब फिर अपना यहाँ पे काम करते हैं, तो उनके दोनों शहज़ादे आजू बाजू पे खड़े होते हैं, वो चीज़ मुझे बहुत अच्छी लग रही थी। तो एक तो अपनी पढ़ाई में है, उसका स्टडी टाइम होता है इस टाइम पे, और दूसरा ये है कि वो अपना खेलता रहता है। तो दोनों बच्चे इसी तरीके से अपने काम में लगे हुए हैं और भाई साहब का भी वर्क हो जाएगा।
और हमारे यहाँ पे कुछ इस तरीके से eid miladunnabi ki taiyari चल रही है। तो भाई साहब ने घर में सजावट करवा दी है और बहुत अच्छा लग रहा था। ये अलग रौनक होती है। तो ये शाम का व्यू था और मुझे बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लग रहा था। तो आपको कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइएगा। और सबके घरों में इस चीज़ की रौनक होती है, ईद मिलादुन्नबी का अलग से बहुत अच्छे से जश्न मनाया जाता है। और आप लोगों की तरफ कैसे चल रही हैं तैयारियां बताइएगा, जो मुस्लिम है ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो यहाँ पे मोइन ने इस वक्त सो के उठा था, तो थोड़ा उसका मैं माइंड डाइवर्ट करने के लिए इसको लेके आ गई थी यहाँ पे कि ये फ्लैग ले लो, पापा तुम्हारे लिए लेके आए हैं। तो मोइन ऐसे देख रहा था तो उसे भी बहुत अच्छा लग रहा था। और सच में ऐसे बच्चे थोड़ा सा न्यू चीज़ देखते हैं तो उन्हें अच्छा लगता ही है। मोइन अभी तो इतना कुछ भी नहीं जानता है। और प्लीज़ फ्रेंड्स यहाँ तक आ गए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे न्यू हो सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन प्रेस करने के साथ, और अपना सपोर्ट और प्यार इसी तरीके से मेरे साथ बना के रखिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑमलेट बन रहा है और ये ना मतलब देसी ऑमलेट है, एग का ऑमलेट है। तो ऐसा होता है कि ये थोड़ा ज़्यादा येलो रहता है। और ऑमलेट बनाने का ये था कि अनाना आलू और बरबटी की सब्ज़ी बनी थी तो वो खाती नहीं है। और ये जो फ्लैग वाला ब्लॉग था ये मेरा कल का है और इसके पहले वाला ये था, तो मैंने बीच में ऐड कर दिया है उसे। फिर हम लोगों ने डिनर किया सबने और फिर यहाँ पे हम लोग सो गए हैं। तो आप लोग अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा फ्रेंड्स, एक दूसरे को दुआ में ज़रूर शामिल किया करें। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।